सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
आप सभी का आपके चैनल द परफेक्ट क्लासेस में स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की वर्कशीट नंबर 41 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। क्लास एट्थ की वर्कशीट है, साइंस की 21 दिसंबर 2021 की वर्कशीट है। टॉपिक है रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स, जंतुओं में जनन। तो स्टार्ट करते हैं। Today we will learn about asexual reproduction. Asexual reproduction होता है बच्चों अलैंगिक जनन। तो आज की इस वर्कशीट में हम जंतुओं में जो अलैंगिक जनन होता है उसके बारे में जानेंगे। The type of reproduction in which only a single parent is involved is called asexual reproduction. ये जनन का वह प्रकार होता है जिसमें केवल एक जीव ही जनन करता है, ठीक है, जिसमें केवल एक जीव जनन प्रक्रिया में भाग ले उसे हम क्या कहते हैं, अलैंगिक जनन कहते हैं। एग्जाम्पल, अब यहाँ पर एक लाइन और छूट गई है, इसे पढ़ लेते हैं। There is no mixing of genetic information. इस प्रकार के जनन में क्या होता है, संतान अपने जनक की प्रतिलिपि होती है। अब देखिए, मतलब जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन होती है वो मिक्सिंग नहीं होती। अब एग्जाम्पल देखते हैं, budding in hydra and yeast, binary fusion in amoeba ETC. जैसे उदाहरण के लिए हाइड्रा और ईस्ट में मुकुलन हो गया या अमीबा में द्विखंडन हो गया। बडिंग इन हाइड्रा देखेंगे, पहले हम हाइड्रा में मुकुलन क्या होता है वो देख लेते हैं। A bud start as a bulge on the parent's body. As this bud develops and grows, it becomes a new individual organism. Hydra शरीर में एक या एक से अधिक उभार जैसी संरचनाएं होती हैं, ठीक है, और जिसे मुकुल कहते हैं। और जैसे जैसे ये विकसित होती हैं, डेवलप्स करती हैं, ग्रो करती हैं, विकसित होकर ये क्या एक नया इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म, एक नया जीव बन जाता है। ये जैसे ये मुकुल से अलग हो जाते हैं। In some organisms the bud remains attached to the parent's body, example yeast. अच्छा, इसमें कुछ ऑर्गेनिज्म जो होते हैं इनमें जो बर्ड्स होती हैं वो पेरेंट्स बॉडी से जुड़ी रहती हैं, जैसे एग्जाम्पल दिया हुआ है इसमें yeast. Finally it detached from parents body and develops into a complete mature individual. और ईस्ट जैसे जो जीव होते हैं ये, ठीक है, फाइनली ये क्या करते हैं, ये पेरेंट्स की बॉडी से अलग हो जाते हैं और ये कंप्लीट बिल्कुल मैच्योर जो वयस्क जीव होता है उसमें विकसित हो जाते हैं, ठीक है, हाइड्रा की तरह।
जैसे यहाँ पर ये पिक्चर के थ्रू भी दिखाया हुआ है। तो अब आगे देखते हैं हम। Since new individual is developed from a bud, this type of asexual reproduction is called as budding. Hydra में मुकुल से नया जीव विकसित होता है, इसलिए इस प्रकार के अलैंगिक जनन को मुकुलन कहते हैं। ओके, इधर टॉपिक है बाइनरी फिशन इन अमीबा। जो अमीबा होता है उसमें द्विखंडन। Amoeba is a single celled organism which begins its reproduction by division of its nucleus into two nuclei. Amoeba एक कोशिकीय जीव है जिसमें अलैंगिक जनन की क्रिया एक केंद्रक के दो केंद्रकों में विभाजित होने से शुरू होती है। This is followed by division of cytoplasm of the body into two with each part receiving a nucleus. और इसके बाद अमीबा कोशिका भी दो भागों में बढ़ जाती है जिसके हर भाग में एक केंद्रक होता है। Finally, two daughter amoeba cells are produced from one parent amoeba. अंत में एक अमीबा से दो संतति अमीबा बनते हैं। This type of asexual reproduction in which an animal reproduces by dividing into two individuals is called binary fission. ऐसी जनन जिसमें एक जीव विभाजित होकर दो जीव उत्पन्न करता है द्विखंडन कहलाता है। क्वेश्चन देखेंगे बच्चों, define budding and binary fission. Budding को डिफाइन करना है, मुकुलन को, और बाइनरी फिजन को। तो देखिए पहले आप यहाँ से लिखेंगे आंसर नंबर वन, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक बडिंग तक। Since new individual is develops from a bud, this type of asexual reproduction is called budding. तो ये लिख देंगे हाइड्रा में मुकुल से एक नया जीव विकसित होता है, इसलिए इस प्रकार के लैंगिक जनन को मुकुलन कहते हैं। नेक्स्ट आप सेकेंड लाइन में लिखेंगे, आप चाहे तो ये हेडिंग भी डाल सकते हैं बडिंग, उसके बाद ये लाइंस लिखना, ठीक है। और यहाँ पर आप हेडिंग डालेंगे बाइनरी फिजन, फिर आप लिखेंगे this type of asexual reproduction in which an animal reproduces by dividing into two individuals is called binary fission. ऐसा जनन जिसमें एक जीव विभाजित होकर दो जीव उत्पन्न करता है द्विखंडन कहलाता है। ओके, नेक्स्ट है give examples of organism where budding and binary fission can be seen. आपको ऐसे दो जीवों के उदाहरण बताने जहाँ मुकुलन और द्विखंडन देखा जा सकता है। तो आप यहाँ लिखेंगे आंसर, यहाँ से एग्जाम्पल करके budding in hydra and yeast, मुकुलन किसमें, हाइड्रा और ईस्ट में, और binary fission in amoeba etcetera, और द्विखंडन किसमें, अमीबा में आदि। क्वेश्चन नंबर थ्री है why is the new organism produce in asexual reproduction exact copy of the copy of the parents. तो इसका आंसर बच्चों आप यहाँ से लिखेंगे।
The type of reproduction in which only a single parent is involved is called asexual reproduction. There is no mixing of genetic information. जनन का वह प्रकार जिसमें केवल एक जिसमें केवल एक ही जीव भाग लेता है, अलैंगिक जनन कहलाता है। इस प्रकार के जनन में संतान अपने जनक की प्रतिलिपि होती है। और क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे हम। क्वेश्चन नंबर फोर है explain binary fission in amoeba with the help of diagram. तो इसमें आपको बच्चों यहाँ जो हेडिंग डली हुई है यहाँ से आंसर नंबर फोर स्टार्ट करना है, देखिए यहीं से, ठीक है। फिर आप पूरा लिखेंगे और ये पिक्चर भी बनाएंगे, पूरा पैराग्राफ लिखेंगे आप। Amoeba is a single celled organism which begins its reproduction by division of its nucleus into two nuclei. This is followed by division of cytoplasm of the body into two, with each part receiving a nucleus. Finally, two daughter amoeba cells are produced from one parent amoeba. ठीक है, दिस टाइप ऑफ आप यहीं तक कर लीजिए आंसर नंबर फाइव। ओके, आप चाहें तो बाइनरी फिजन तक भी लिख सकते हैं। आंसर नंबर फाइव है, आप इसे भी इसमें ही ऐड कर सकते हैं, आंसर नंबर वन को फाइव में ही, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका explain reproduction in hydra with the help of diagram. इसमें भी आपको अमीबा का डायग्राम बनाना है और इसमें भी आपको पूरा पैराग्राफ लिखना है और ये डायग्राम्स बनाने हैं, ठीक है। तो इसमें आप लिखेंगे budding in hydra. Uh, a bud starts as a bulge on the parent body. As this bud develops and grows, it becomes a new individual organism. In some organism, the bud remains attached to the parent's body, finally is detached from parent body, develops into a complete mature individuals. यहाँ तक लिख सकते हैं और आप चाहें तो यहाँ तक लिखेंगे तो बेटर रहेगा। फिफ्थ मैंने यहाँ तक निशान लगाया, पूरा पैराग्राफ लिखना है। Since new individual is develops from a bud, this type of asexual reproduction is called as budding. Okay students, तो यहाँ पूरा पूरा पैराग्राफ लिखेंगे आंसर नंबर फोर में भी विद द डायग्राम और इसमें भी, ठीक है। तो आपकी वर्कशीट सॉल्व हो गई है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.